बौद्ध धर्म की आधारशिला क्या है? बौद्ध धर्म की आधारशिला क्या है? इस प्रश्न पर कुछ मतभेद रहा है। क्या अकेली प्रज्ञा बौद्ध धर्म की आधारशिला है? क्या अकेली करुणा बौद्ध धर्म की आधारशिला है? इस मतभेद के कारण भगवान बुद्ध के अनुयायी दो पक्षों में विभक्त हो गए थे। एक पक्ष का मत था कि अकेली प्रज्ञा ही भगवान बुद्ध के धर्म की आधारशिला है। दूसरे पक्ष का कहना था कि अकेली करुणा ही बौद्ध धर्म की आधारशिला है। ये दोनों पक्ष अभी भी विभक्त हैं। यदि बुद्ध वचनों को लेकर विचार किया जाए तो दोनों पक्ष गलत प्रतीत होते हैं। इसमें कोई मतभेद नहीं है कि बुद्ध धर्म के दो स्तंभों में से एक प्रज्ञा है। प्रश्न यही है कि करुणा भी दूसरा स्तंभ है व नहीं। करुणा भी भगवान बुद्ध के धर्म का एक स्तंभ है। यह विवाद से परे की बात है। इसके समर्थन में बुद्ध वचन उद्धृत किया जा सकता है। पुराने समय में गांधार देश में एक बहुत ही भयानक बीमारी से पीड़ित कोई साधु था। वह जहाँ कहीं बैठता, उसी जगह को गंदा कर देता। वह एक ऐसे विहार में था जहाँ कोई उसकी सहायता न करता था। पाँच सौ भिक्षुओं के साथ तथागत बुद्ध आवश्यक बर्तन तथा गर्म पानी आदि लेकर वहाँ पहुँचे। वह स्थान इतना दुर्गंधपूर्ण था कि सभी भिक्षुओं को उस साधु से भी घृणा हो गई। लेकिन तथागत बुद्ध ने शक्रदेव से पानी आदि डलवाकर उस रोगी को अपने हाथ से स्नान कराया और उसकी सेवा की। उस समय पृथ्वी कांपी और वह सारा स्थान एक अलौकिक प्रकाश से भर गया। तब राजा, उसके मंत्री, आकाश स्थित देवता, नाग आदि सभी वहाँ एकत्रित हुए और तथागत बुद्ध की पूजा की। जितने भी वहाँ एकत्रित हुए थे, उन सभी को आश्चर्य हुआ, इसलिए उन्होंने पूछा कि इतने ऊंचे होकर आपने इतना सामान्य काम क्यों किया? तथागत ने समझाया, संसार में आने का तथागत का उद्देश्य ही यह है कि दरिद्रों, असहायों और अरक्षितों का मित्र बनना, जो रोगी हो, श्रमण हो व दूसरा कोई भी हो, उनकी सेवा करना, दरिद्रों, अनाथों और बूढ़ों की सहायता करना तथा दूसरों को ऐसा करने की प्रेरणा देना। ये पुतिगत तिस की कथा धम्मपद कथा से लिया गया है। नमो बुद्धाय।